हेलो पेरेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। मैं हूं चेतना और मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ एक कंबाइंड वर्कशीट शेयर कर रही हूं, जिसे हम LKG में पढ़ने वाले बच्चे और UKG में पढ़ने वाले बच्चों के साथ शेयर कर सकते हैं। ये वर्कशीट अगर आप अपने बच्चों के साथ शेयर करते हैं तो मोस्टली जो सिलेबस है UKG और LKG का वो आप इसमें कवर कर पाएंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे हिंदी की वर्कशीट की। तो हिंदी में जो है बच्चों को KG के अंदर जो है चित्र देख करके उनको पहचान करना सिखाया जाता है। साथ ही साथ उनको दो, तीन और चार शब्द वाले जो अक्षर हैं उनको अच्छे तरीके से समझा के उनको बताया जाता है कि इनको किस तरीके से पहचानना है और कौन सा यहाँ पे जो है वो अक्षर लिखा जाएगा। तो इस वर्कशीट के अंदर आपको बच्चों को इस तरीके से चित्र बना के देने हैं और बच्चों को बोलना है कि इनको पहचान के पूरा अक्षर को आपको लिखवाना है। तो आप दो वर्कशीट बना सकते हैं इसमें से, एक तो पहला अक्षर की वर्कशीट बना सकते हैं और चित्र को देख करके पूरे अक्षर को लिखवाना है बच्चे से। तो पहला जो बना है वो बना है हमारा टब। तो बच्चे से आपको बोलना है कि इसको लिखिए यहाँ पे ट ब टब। इसके बाद है हमारा यहाँ पे जग। तो जग कैसे लिखा जाएगा, ज ग जग। अब यहाँ पे आगे हमारी आ की मात्रा वाली, तो ये चित्र बना है हमारा आम का। तो हम बच्चे से बोलेंगे यहाँ पे आम लिखने को, आ म आम। तो ये तो हो गए हमारे दो अक्षर वाले शब्द। अब हम यहाँ पे बात करेंगे तीन अक्षर वाले शब्द की। तो यहाँ पे बना है मटर, तो हमें बच्चे को बोलना है म ट र। तो देखिए कितना आसान है इसको बनाना। इसके बाद आ गया हमारे यहाँ पे कमल, ये भी हमारा तीन अक्षर वाला है। और यहाँ पे ये हमने बनाए हैं, यहाँ पे कौन सी पिक्चर बच्चों, बादल की। तो हम इसको लिखवाएंगे बच्चे से ब आ का डंडा द ल बादल। तो इस तरह की वर्कशीट आप अपने बच्चों के साथ शेयर कर सकते हैं। अब हम यहाँ पे बच्चों को एक वर्कशीट ऐसी बना के देंगे जिसमें बच्चे को दोनों अक्षरों को मिला करके पढ़ना है। फ ल फल, ट ब टब, क ब कब, न भ नभ। इसके बाद आप बच्चे को जो है वो सेंटेंस पढ़ा सकते हैं। घर घर चल चल घर चल, जल जल भर भर जल भर। फिर आ जाते हैं हमारे यहाँ पे थोड़े लंबे सेंटेंसेस। अब अब मत मत कर कर, अब मत कर। जैसे किसी काम को मना करना है तो उसके लिए कहेंगे अब मत कर। सब सब मत मत घर घर चल चल, सब मत घर चल। उसके बाद आपको बच्चे को बताना है मात्रा लगाने के लिए। तो मात्रा यहाँ पे आ की, छोटी ई की और बड़ी ई की मात्रा लगानी है। तो जैसे यहाँ पे हमने कुछ अक्षर लिखे हैं, पहला है हमारा यहाँ पे क, तो क में हमें आ की मात्रा लगानी है। क, आ का डंडा, का, छोटी ई की मात्रा की, बड़ी की मात्रा की, का की की, चा, ची, ची। तो इस तरीके से आप बच्चे को बता सकते हैं करने के लिए। अब आ जाती है हमारी यहाँ पे इंग्लिश। इंग्लिश में हमें बच्चे को इस तरीके से पिक्चर बना के आप दे सकते हैं अपने बच्चे को घर। मैंने यहाँ पे एक ही शीट के अंदर इसको कंबाइन किया है। आप इसको अलग-अलग छोटे-छोटे पार्ट्स में बना सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ लिखा है, कुछ पिक्चर्स ड्रॉ की हैं। फर्स्ट लेटर लिखो with capital letter, small letter and cursive writing. तो यहाँ पे कैपिटल लेटर आएगा, स्मॉल लेटर आएगा, बिग कर्सिव राइटिंग आएगी और स्मॉल कर्सिव राइटिंग आएगी। तो आप इसको अलग-अलग भी कर सकते हैं। जैसे आप पिक्चर ड्रॉ करके दे दीजिए, फिर वहाँ पे आप बच्चे को दो कॉलम बना के दे दीजिए या एक कॉलम बना के दे दीजिए, जिसमें यहाँ पे कैपिटल लेटर लिखो, फिर, फिर दूसरी शीट रेडी कीजिए, उसमें स्मॉल लेटर लिखवाइए, फिर कैपिटल कर्सिव राइटिंग और स्मॉल कर्सिव राइटिंग। तो मैंने यहाँ पे इसको कंबाइन कर दिया है क्योंकि UKG me bachoo ko कर्सिव राइटिंग अच्छे तरीके से इंट्रोड्यूस करवा दी जाती है। तो पहली पिक्चर है हमारी यहाँ पे एप्पल, तो एप्पल ए से होता है, capital A, small A, cursive capital A and cursive small A. तो देखिए कितना इजी है। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे होम, एच फॉर होम, तो ह capital H, small H, capital cursive H and यहाँ पे बनेगा हमारा स्मॉल कर्सिव एच। तो इस तरीके से आप बना के बच्चे को दे सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे हमने कुछ ग्रामर का यूज़ किया है जिसमें this, that and on, under, इनका जो यूज़ करते हुए हम बच्चे को बताएंगे कि किस तरीके से करना है। तो यहाँ पे हमने कुछ पिक्चर्स भी ड्रॉ की है। आप दिस और दैट का जो कंसेप्ट है वो बच्चे को इस तरीके से क्लियर कर सकते हैं कि जो फिल इन द ब्लैंक्स यहाँ पे दिया गया है उसके जो पास में पिक्चर बनाई गई है, यानी कि जो नियर है, जो picture fill in the blanks के पास में है, उसको इंडिकेट कर दीजिए इस तरीके से एरो से। जो पास वाली चीज़ होती है उसके लिए हम यूज़ करते हैं दिस, यानी कि यह जो पास में होगी यह, और जो फिल इन द ब्लैंक से फार होगी यानी कि दूर होगी उसके लिए हम यूज़ करेंगे दैट। तो यहाँ पे हमारी जो पिक्चर है वो बिल्कुल ब्लैंक के पास में है, तो वहाँ पे हम लिखेंगे this, this is a vase. यहाँ पे पिक्चर हमारी दूर है तो हम क्या लिखेंगे that, that is a wall. यहाँ बटरफ्लाई बनाई है और ब्लैंक के पास में है तो लिखेंगे दिस इज अ बटरफ्लाई, और ये दूर है तो That is a pencil. तो ये हमारा जो कंसेप्ट है this and that का वो क्लियर हो गया होगा। इसके बाद आता है हमारा कंसेप्ट एंड का। तो एंड वाले कंसेप्ट में हमें बच्चे को बोलना है, जब दो चीज़ों को हम साथ में लिखते हैं तो उसके लिए हमें बीच में लगाना पड़ता है एंड। एंड माने और। ए बैट, तो यहाँ पे बैट की पिक्चर है और ये है ए बॉल, यहाँ पे बॉल की पिक्चर बनी है। तो हमें बच्चे को बोलना है a bat and a ball. तो देखिए यहाँ पे एंड का कंसेप्ट क्लियर हो गया, a bat and a ball. A hat, यहाँ पे दो पिक्चर्स ड्रॉ हैं, एंड ए कैट। बहुत ही सिंपल है, इस तरीके से आप बच्चों को अपने घर पे वर्कशीट बना के दे सकते हैं। अब हम बात करेंगे ऑन एंड अंडर। अंडर माने अंदर, किसी भी चीज़ के अंदर जो चीज़ है उसके लिए हम यूज़ करते हैं अंडर, और ऑन यानी कि ऊपर। जैसे टेबल के ऊपर कोई चीज़ रखी हुई है तो उसके लिए ऑन यूज़ करेंगे, और टेबल के अंदर कोई चीज़ रखी हुई है तो उसके लिए हम लोग अंडर यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे है the cat is dash the table. तो यहाँ पे हमारी देखिए यहाँ पे टेबल के नीचे है यानी कि अंदर है, अंदर है कैट, तो उसके लिए हम करेंगे use under, U N D E R, the cat is under the table. तो यहाँ पे एक बुक बनी हुई है और उसके ऊपर पेंसिल रखी हुई है, तो यहाँ लिखेंगे the pencil is on the book, यानी कि जो पेंसिल है वो बुक के ऊपर रखी हुई है। तो ये बहुत ही सिंपल है, आप बच्चों को घर पे इसके साथ यूज़ करके बताइए। नेक्स्ट यहाँ पे हम बात करने वाले हैं मैथ्स में, और मैथ्स में हम सबसे पहले बात करेंगे काउंटिंग की। तो काउंटिंग में यहाँ पे आपको बच्चे को जो है वो 100 से 200 तक सिखा दिया जाता है यूकेजी क्लास में। तो आप बच्चे को इस तरीके से ब्लैंक बना करके दे दीजिए, उनको ऐसा मत कहिए कि 100 से आपको 200 तक लिखना है या 150 से आपको 200 तक लिखना है, तो बच्चे इसमें जो है वो बोर हो जाते हैं और वो काम नहीं करते हैं। तो आपको बीच बीच में से जो नंबर्स हैं उनको उठाना है, ब्लैंक्स के थ्रू उनको बोलना है उनको फिलअप करने के लिए। तो यहाँ पे है 102, यहाँ पे ब्लैंक छोड़ा है, फिर आ गया 104, तो आपको लिखना है यहाँ पे 103, 104, 105, 106 ऑलरेडी लिखा हुआ है, देन आ गया 107। इसी प्रकार से आप बैकवर्ड काउंटिंग करवा सकते हैं। 99, उससे पहले आएगा 98, 97, 96, 95, 94, 93, 92। तो ये दोनों कंसेप्ट आप बच्चों के साथ शेयर कीजिए। इसके बाद आ जाता है हमारा smaller, greater and equal. Smaller और ग्रेटर में आप बच्चे को क्रोकोडाइल वाला मैंने एक वीडियो इसमें शेयर किया है स्मॉलर और ग्रेटर समझाने के लिए बच्चों को, उसका लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहाँ से जाके चेक कर लीजिए। आप क्रोकोडाइल का बच्चे को सिर्फ इतना बताना है कि जहाँ पे ज़्यादा नंबर होंगे, जहाँ पे ज़्यादा चीज़ें खाने के लिए होगी, क्रोकोडाइल अपना जो माउथ है वहाँ पे ओपन करेगा। तो यहाँ पे है 12 और 13, तो कौन सा नंबर बड़ा है? 13 नंबर बड़ा है। तो हम यहाँ पे इसका जो मुँह है वो इस तरफ खोलेंगे, तो यानी कि 13 is greater than 12। 10 और 9 में कौन सा ग्रेटर है? ये वाला, तो इधर मुंह खुलेगा।
अब यहाँ पे आ गया thirty two and thirty two, यानी कि दोनों नंबर इक्वल हैं, तो उसके लिए हमें साइन लगाना है यहाँ पे इक्वल टू का। तो ये एक कंसेप्ट है। इसके बाद आ जाते हैं हम बच्चे को एडिशन सिखाने के लिए। तो एडिशन सिखाने के लिए आप बच्चे को नंबर लाइन के थ्रू बताइए UKG और LKG में। यहाँ पे है फोर प्लस फाइव, तो हमें बच्चे को बोलना है कि जो फ्रॉग है वो चलता है अपनी चाल। तो पहले हम बच्चे को बोलेंगे कि फ्रॉग को आपको फोर पे लेके जाना है, तो ज़ीरो से बच्चा फोर पे आ गया, ठीक है। अब फोर के बाद आपको फाइव तक और आगे लेके जाना है, फाइव तक। तो फिर one two three four five, तो कहाँ पहुँचा, नाइन नंबर पे पहुँचा। तो हमारा आंसर हो गया नाइन। इसी प्रकार से यहाँ पे है टू, तो पहले हम टू तक जाएंगे, फिर आएगा six, one two three four five six, तो हमारा आंसर आ गया यहाँ पे नंबर एट। तो चलिए अब हम सब्ट्रैक्शन देख लेते हैं। सब्ट्रैक्शन करने के लिए हम यहाँ पे बताएंगे बच्चे को, पहले हमें फ्रॉक को ले जाना है सेवन तक। तो ज़ीरो से हम लोग गए छलांग मार के सेवन तक, और अब हमें बात करनी है सब्ट्रैक्शन की, यानी कि माइनस की, घटाने की। तो हमें बच्चे को बोलना है कि फ्रॉक को हमें वापस लेके आना है, कितना, थ्री तक। तो हम इधर से चलेंगे वन टू थ्री, तो कहाँ पहुँचे हम, नंबर फोर पे। तो फोर हमारा आंसर हो गया। इसी प्रकार से एक और देख लेते हैं। पहले हम फ्रॉक को लेके जाएंगे फोर तक, फोर तक आगे। अब हमें कितना वापस लेके जाना है, वन, तो हम नीचे से लेके जाएंगे, तो यहाँ आ गए हम, तो आ गया हमारे यहाँ पे आंसर थ्री। तो देखिए कितना सिंपल है ये। LKG और UKG के लिए वर्कशीट मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है। होपफुली आपके बच्चों के लिए हेल्पफुल होगी। तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए मेरे चैनल को, साथ ही बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दीजिए ताकि नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much, thanks for watching.